Hey guys welcome back to Discovery Nearby I am Sanket Kashyap और आज मैं बात करने जा रहा हूँ दोबारा से मतलब एक ऐसे फ़ोन के बारे में जो बहुत मशहूर है और हमेशा से कंफ्यूजन रहा है लोगों को कि वैल्यू फॉर मनी है या नहीं तो उसमें से एक है iPhone 11 अब ये मैंने लिया था आज से दो तीन साल पहले 2019 में लिया था मैंने। बेसिकली उस समय यही लेटेस्ट iPhone आया था और मैंने ले लिया था क्योंकि इसके अंदर वाइड एंगल लेंस वगैरह थे। तो आज भी लोगों में 2022 में कंफ्यूजन है कि इसे लेना चाहिए नहीं, क्योंकि ये ऑफिशियल एप्पल की वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। और मैंने ये खरीदा था सिक्सटी फाइव थाउज़ेंड का, लेकिन अब ये आपको फोर्टी थाउज़ेंड के अराउंड भी पड़ जाता है। तो लोग हमेशा कंफ्यूजन है कि ये लें या कुछ पैसे डाल के ट्वेल्व लें या कौन सा लें। तो बेसिकली ऑलरेडी मैं एक वीडियो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में पोस्ट कर चुका हूँ कि ये वर्थ है या नहीं। तो आज मैं बात करूँगा कि आपको ट्वेंटी ट्वेंटी टू में iPhone 11 लेना चाहिए या नहीं। वैसे देखिए, मैं ऑलरेडी वीडियो पोस्ट कर चुका हूँ iPhone 11 वर्सेस 12 की, तो मैं आज उसके बारे में बात नहीं करूँगा कि 12 के कंपेरिजन में कैसे हूँ। मैं आज उन लोगों के लिए बात करूँगा जो काफ़ी कंफ्यूजन है और वो इसे ही लेना चाहते हैं। तो इसके अंदर क्या अच्छाइयाँ लगी, क्या कमियाँ लगी, आज मैं उसके बारे में बात करूँगा। और मैं इसे 12 से कंपेयर नहीं करूँगा, मतलब अगर आपने 12 से कंपेरिजन देखना है तो आप ऑलरेडी मैं वीडियो पोस्ट कर चुका हूँ, वो देख लीजिए। और मैं इसकी अनबॉक्सिंग भी आपको नहीं दिखाऊँगा क्योंकि जब मैंने खरीदा था तो इसके साथ एडेप्टर भी आता था और ईयरफोन्स भी आते थे, लेकिन अब सिर्फ एक डाटा केबल आती है। तो वैसे भी अनबॉक्सिंग में कुछ रहा नहीं है अब iPhone की, लेकिन फिर भी इसकी मैं दिखाना चाहूँगा। लेकिन अगर आपने फिर भी देखनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है और उस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और क्या-क्या बुराइयाँ हैं। और पहले ही बता दूं फॉर्मेलिटी के लिए कि ये वीडियो कहीं से भी स्पॉन्सर नहीं है, ना ही मुझे अमेजन ने और एप्पल तो मुझे क्यों ही स्पॉन्सर करेगा। तो मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन है कि आपको इसे इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और अगर आप कोई भी फ़ोन लेंगे तो आप कुछ क्राइटेरिया के बेसिस पे उसे जज करते हैं। जैसे अगर मैं इतने पैसे खर्च रहा हूँ, मतलब चालीस हज़ार के करीब मैं खर्च रहा हूँ, तो मुझे कुछ चीज़ें तो जरूर चाहिए। जैसे कि मुझे एक अच्छा कैमरा चाहिए ताकि मैं अच्छी फोटो ले सकूँ। ऑब्वियसली बात है ना कि अगर मुझे कैमरे की जरूरत नहीं है तो एक छोटा फ़ोन से भी काम चला ही सकता हूँ, मतलब एंड्रॉइड भी ले सकता हूँ, मतलब टेन आर वगैरह या कोई और सस्ता फ़ोन भी iPhone का ले सकता हूँ। दूसरा मुझे चाहिए एक अच्छी स्क्रीन जिसका साइज भी ठीक हो और क्वालिटी भी ठीक हो, क्योंकि 24 घंटे मैं वही तो घूरूंगा ना। अगर मैंने इंस्टाग्राम देखना है या यूट्यूब देखना है या कोई भी काम करना है, चाहे व्हाट्सएप भी चलाना है, तो स्क्रीन का भी बहुत बड़ा रोल है ना। तो मुझे स्क्रीन भी बहुत अच्छी चाहिए। थर्ड चीज़ जो मुझे अच्छी चाहिए that is कि उसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होनी चाहिए। ऐसा नहीं हो कि वो लैग कर रहा हो। अगर वो लैग करेगा तो यार यूज़ करने में मज़ा नहीं आएगा, फिर फ़ायदा ही क्या हुआ है कितने अच्छे महंगे फ़ोन लेने का अगर वो लैग करेगा। फोर्थ चीज़ जो मुझे चाहिए उसके अंदर वो है उसका डिज़ाइन और दिखने में वो थोड़ा टशनी सा होना चाहिए, मतलब बढ़िया सा होना चाहिए दिखने में यार, कि हाथ में पकड़ के फील है कि हाँ यार मैं चालीस हज़ार का पैंतालीस हज़ार का फ़ोन पकड़ रहा हूँ, तो ये तो मुझे अच्छी चाहिए चाहिए। उसके साथ साथ उसके अंदर और एडिशनल एडवांटेज क्या है जो कुछ अलग से हो, लाइक आजकल डुअल सिम भी चाहिए यार मुझे, मतलब थोड़ा सा काफ़ी चीज़ें चाहिए। तो इस हिसाब से मैं जज करता हूँ और इसी हिसाब से मैं दिखाऊंगा आपको कि कैसे iPhone 11 एक अच्छा फ़ोन है। तो पहले आप इसके प्रोस एंड कॉन्स सुन लीजिए, फिर आप खुद भी डिसाइड कर सकेंगे और मैं एंड में अपना कंक्लूजन भी दे दूंगा। वैसे मेरे अकॉर्डिंग ये जिस पॉइंट ब्रैकेट में आता है आपको ये ले लेना चाहिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है पूरा रिव्यू देखने के लिए, आप इनिशियली थॉट्स बनाना चाहते हैं तो इसे आपको ले लेना चाहिए, क्योंकि इसमें और 12 में मुझे खास डिफरेंस नहीं हुआ क्योंकि मैं 12 भी यूज़ कर चुका हूँ ऑलरेडी, उसकी वीडियो भी इस चैनल पर मौजूद है। लेकिन जिस प्राइस ब्रैकेट में आता है, अगर आपको एंड्रॉइड के कंपैरिजन में देखते हो तो ऑब्वियसली बात है ये सबसे बढ़िया है। तो इसके प्रोस एंड कॉन्स अब मैं बात करता हूँ। बाय the way, अगर आप सोच रहे हैं ये केस कहाँ से लिया है तो इसके लिए एक सेपरेट वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। तो अगर आप केस के बारे में जानना चाहते हैं तो वो वीडियो देख लेना। तो सबसे पहली चीज जो इस फोन के अंदर अच्छी है that is इसके कैमराज। अब इसके कैमरा ऑब्वियसली बात है 12 और 13 के कंपेरिजन में तो बहुत ज्यादा बढ़िया नहीं है, लेकिन अगर आप सिंपली और सिमली इसकी बात करें कि ये कैसे परफॉर्म करते हैं तो इस रेंज में जो भी आप फ़ोन लोगे तो उसमें सबसे बेटर है। और मैं वीडियो में बताता हूँ कि मैंने इससे व्लॉग्स भी शूट करे हैं, काफ़ी अच्छी वीडियोस बनाई हैं और आप वो ट्रैवल व्लॉग्स चेक कर सकते हो। अगर 2021 के आप कोई भी व्लॉग्स देखोगे तो iPhone से मैं ऑलरेडी इसकी वीडियो पोस्ट कर चुका हूँ जिसमें मैंने इसके इसके सैंपल्स दिखाए हैं और मैंने बताया है ये ट्वेल्व के कंपेरिजन में कैसे है, तो वो भी वीडियो आप देख सकते हैं। तो इसके कैमराज लिटरली बहुत बढ़िया है। और इस iPhone के अंदर फर्स्ट टाइम था कि दो लेंसेज दिए गए थे, एक वाइड और एक अल्ट्रा वाइड। अब अल्ट्रा वाइड लेंस बहुत ही बढ़िया है अगर आप व्लॉगर हैं या एक अच्छा सीन कैप्चर करना चाहते हैं। शुरू में मुझे लगता था कि इसका कोई फायदा नहीं है, लेकिन ये आपकी वीडियोग्राफी में चार चांद लगा देगा। तो मैं इसके आपको कुछ कैमरा वीडियो सैंपल्स दिखाई देता हूँ। इसका फ्रंट कैमरा भी 12 मेगापिक्सल है, तो वो भी बहुत बढ़िया है। अगर आप वीडियोस लेना चाहो, चाहे आप फोटोज लेना चाहो, तो वो बहुत ही बढ़िया है। दूसरी चीज इसके अंदर जो अच्छी है that is इसकी स्क्रीन। अब लोग बोलेंगे कि इसकी एलईडी स्क्रीन नहीं है, लेकिन ये एलसीडी स्क्रीन है, लेकिन बहुत ही हाई क्वालिटी की है। और बस बात है, एप्पल की तरफ से ये one of the best LCD screen है। आपको कोई भी इतना बड़ा डिफरेंस महसूस नहीं होगा एज कंपेयर टू अगर इस रेंज में आप कोई एलईडी वाला एंड्रॉइड फोन लोगे तो ये बहुत ही बढ़िया चीज है। इसकी स्क्रीन साइज बहुत ही अच्छी है। तो ये दो फीचर्स जो हैं वो बहुत बढ़िया हैं इसके अंदर मेरे अकॉर्डिंग, कि जिसके लिए आप इसके लिए जा सकते हैं। और तीसरी चीज इसके अंदर जो अच्छी है that is इसकी परफॉर्मेंस। इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। आज भी ये लेटेस्ट जो आईओएस आ रखा है वो ये रन करता है, आईओएस का सॉफ्टवेयर जो आ रखा है वो रन करता है, तो इसकी परफॉर्मेंस लिटरली बहुत बढ़िया है। आप इसके लिए जा सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। तो ये बहुत ही बढ़िया है परफॉर्मेंस के मामले में भी, और ये one of the best thing लगती है मुझे इसकी ये तीन चीज़ें इसकी टॉप सेलिंग पॉइंट है। तो अगर आप गेमिंग के लिए एक डिसेंट फ़ोन देख रहे हो, कैमरा के लिए एक अच्छा फ़ोन देख रहे हो और जिसके अंदर डिसेंट सी स्क्रीन हो तो उसके लिए बहुत बढ़िया है। तो जो चौथी चीज़ इसके अंदर अच्छी है दैट इज़ इसका डिज़ाइन। अब इसकी डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। ये ग्लास और मेटल बिल्ड है और ये बहुत ही बढ़िया है। ये आज भी आपको एक प्रीमियम फ़ोन लगेगा और इसका डिज़ाइन कर्व होने की वजह से ये हाथ में पकड़ने के लिए बहुत बढ़िया है। बिल्ड क्वालिटी की बात लो तो वो आज भी टॉप नॉच है। और अगर आप कलर्स में लेके कंफ्यूजन हो तो मेरे अकॉर्डिंग व्हाइट ले लेना, व्हाइट सबसे बढ़िया लगता है मेरे अकॉर्डिंग। बाकी एक ग्रीन सा कलर है इसका, वो भी बहुत अच्छा है, लेकिन व्हाइट बढ़िया है क्योंकि व्हाइट हमेशा हर मॉडल में आता है तो लोगों को थोड़ा सा इल्यूजन हो सकता है इलेवन या ट्वेल्व ले रहा है तो थोड़ा स्टैंडर्ड का फर्क पड़ सकता है। बाकी सारे कलर अच्छे हैं लेकिन मेरे हिसाब से व्हाइट सबसे बढ़िया है। पांचवी चीज जो इसके अंदर अच्छी है दैट इज ये डुअल सिम है, तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी दो सिम चूज कर सकते हैं। इसमें एक ई सिम डलती है, एक फिजिकल सिम डलती है, तो ये बहुत ही बढ़िया चीज है। और जो लास्ट चीज है मैं इसके अंदर अच्छी मानूंगा, ये वाटर रेजिस्टेंट भी है, मतलब इसके अंदर I P sixty eight rating है जिसकी वजह से ये काफी अच्छा वाटर को रेजिस्ट कर सकता है। तो एक्सीडेंटली अगर आप इसे पानी में ड्रॉप कर दोगे तो आपका फ़ोन सुरक्षित रहेगा, तो ये भी एक एडवांटेज है। मतलब आप इसे बारिश में भी यूज़ कर सकते हो, मैंने बारिश में यूज़ किया है, मुझे ऐसा कोई दिक्कत नहीं आई, तो ये भी इसका एक एडवांटेज है। तो ये पांच चीज़ें हैं इसके अंदर जो अच्छी है। अब लोग कहेंगे मैंने बैटरी लाइफ के बारे में बात नहीं करी, तो इसकी बैटरी लाइफ देखो डिसेंट है, मतलब as compare to Android phone अच्छी है, लेकिन अगर आप लेटेस्ट iPhone 12 या 13 की बात करते हो तो उसके कंपैरिजन में ये इतनी अच्छी नहीं है। उनकी इससे बहुत बेटर लगी मुझे, मतलब मैंने 12 यूज़ किया तो मैं काफ़ी अमेज हो गया कि मुझे लग रहा था कि उसकी 11 से कम होगी, लेकिन उसकी 11 से बहुत बेटर है और 13 की तो मच बेटर है अगर आप देखोगे तो। और इसके अंदर जो चीज़ अब नेगेटिव है तो फर्स्ट ये 5G नहीं है। वैसे 5G अगर आपके लिए बहुत बड़ा इशू है तो आप इसके लिए ना जाए। मुझे 5G इतना बड़ा इशू इसलिए नहीं लगता क्योंकि 5G अभी लॉन्च नहीं हुआ है और हाई स्पीड इंटरनेट के लिए मैं कभी भी 4G भी यूज़ नहीं करता, मैं वाईफाई यूज़ करता हूँ, तो ये चीज़ आप कंसीडर कर सकते हैं। और जो मैंने बताया था जो इसकी स्क्रीन है वो एलईडी नहीं है, एमोलेड नहीं है, तो कई लोगों को ये भी फर्क पड़ सकता है कि इसके अंदर अच्छी सी एलईडी स्क्रीन नहीं है, लेकिन वैसे एक आम आदमी को इससे फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब मेरा कंक्लूजन ये है, अगर आपके पास बजट कम है, टाइट है और आप इसके लिए जा सकते हैं तो जाइए, ये आपको कंप्लेंट का मौका नहीं देगा। लेकिन अगर आपका बजट थोड़ा भी ज़्यादा है तो आप iPhone 12 के लिए जा सकते हैं। इस रेंज में जितने भी और एंड्रॉयड फ़ोन है वो इससे कम्पीट नहीं कर सकते, ये बहुत ही बढ़िया है। और इसका मेन सेलिंग पॉइंट जैसे मैंने आपको शुरू में बताया, इसका कैमरा बहुत अच्छा है, बाकी सब फीचर्स भी इसके डिसेंट हैं, आपको कहीं भी कंप्लेंट की जरूरत नहीं होगी। सिर्फ एक 5G नहीं है, वो भी अभी तक लॉन्च नहीं हुआ, तो मैं एक ड्रॉबैक नहीं मानता उसे। तो ये इस प्राइस पॉइंट में कोई भी एंड्रॉइड इसे बीट नहीं कर सकता मेरे अकॉर्डिंग। अब कुछ लोग बहुत गुस्सा हो जाएंगे, लेकिन ऐसा मैं लिटरली सच बोल रहा हूँ कि मैंने इस पर वीडियो भी एडिट करी है, फोटोज भी एडिट करी है और कितने ट्यूटोरियल्स डाले हैं मैंने वीडियो, मतलब इस फोन ने मुझे कभी डिसअपॉइंट नहीं किया। और यही एक रीजन है कि मैंने अब तक अपग्रेड नहीं किया 13 पे, शायद 14 पे अपग्रेड कर जाऊं या 14 प्रो पे, क्योंकि मुझे लग रहा है इसमें बहुत अच्छे फीचर आएंगे। और अगर आप इसे खरीदने का मन बना ही चुके हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, मैं चाहूंगा वहीं से खरीदें ताकि आपको बेस्ट प्राइस मिल सके और मेरा चैनल थोड़ा प्रमोट हो जाए। तो होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक देना, एप्पल से रिलेटेड और भी वीडियो चैनल पे मौजूद है उन्हें देख लेना। और अगर आपका कोई भी क्वेरी है अभी भी इस फोन को लेके तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं या फिर मुझे डीएम कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, till then stay safe, bye bye.